हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम Jk bank का जो आपका एग्ज़ाम आ रहा है या आप कोई भी बैंकिंग के एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो एसबीआई का हो या आईबीपीएस किसी एग्ज़ाम का हो, तो उसमें क्वांट सीरीज का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आप कह सकते हो PERCENTAGE, या आप कह सकते हो मैथमेटिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक PERCENTAGE, क्योंकि बड़े से ऐसे क्वेश्चंस होते हैं इनडायरेक्टली वो PERCENTAGE से रिलेट ज़रूर करते हैं। ठीक है, तो आपको PERCENTAGE के बारे में बेसिक नॉलेज ज़रूर होनी चाहिए, बेसिक के साथ साथ प्रॉपर ट्रिक्स ज़रूर पता होनी चाहिए कि PERCENTAGE का कोई भी टॉपिक आ जाए तो उसे हम विद इन सेकंड्स में कैसे सॉल्व कर लें। तो PERCENTAGE तो वैसे सभी आप सब ग्रेजुएट हो, आप सभी को PERCENTAGE के बारे में तो नॉलेज ज़रूर होगी, लेकिन उसकी जो ट्रिक्स होती हैं जो विद इन सेकंड्स में आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में मदद करती हैं, उसके बारे में भी आपको पता ज़रूर होना चाहिए। तो चलो आज हम उस ट्रिक्स की ही बात करेंगे। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, मैंने कुछ टर्म्स पहले की लिख कर रखी हैं, ये फ्रैक्शन में है, then उनमें उनकी PERCENTAGE कन्वर्जन है। ठीक है, या तो आप इसे याद कर लीजिए या तो मैं आपको इसे निकालना भी सिखा देता हूं। कुछ ही लिखी है मैंने, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप इन्हें याद कर लेंगे तो बड़ा अच्छा है, आगे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में बड़ी मदद करेगी। तो देखिए क्या बोल रहा है, पहला वो बोल रहा है one upon two is equal to fifty percent. ये आप सभी को पता है वन बाई टू होता है आधा, और PERCENTAGE, PERCENTAGE हाईएस्ट PERCENTAGE गिनी जाती है हंड्रेड। PERCENTAGE का मतलब ही क्या है, हंड्रेड। हर एक नंबर को जो हंड्रेड के साथ कंपेयर करके निकले, हमने पता करना है कि समझ लो मेरे नंबर आए हैं सौ में से अस्सी, इसका मतलब मेरे कितनी PERCENTAGE हुई एटी। एटी क्यों, एटी PERCENTAGE ही क्यों बोला मैंने? क्योंकि वो जो एटी मेरा आया है वो आया है विद कंपैरिजन टू हंड्रेड। PERCENTAGE में हम क्या करते हैं, हर नंबर को हंड्रेड के अकॉर्डिंग कंपैरिजन करते हैं। तो वैसे ही one upon two, one upon two का मतलब क्या हो गया, हंड्रेड का आधा, फिफ्टी परसेंट। अब बोल रहे हैं वन बाय थ्री, मतलब सौ का तीसरा हिस्सा। ऊपर आपने समझना है हंड्रेड है, ठीक है। ऐसे आपको पता है बेसिक हम क्या करते हैं, हम करते हैं अगर वन बाय थ्री को हमने PERCENTAGE में कन्वर्ट करना है तो हम करते हैं one by three into hundred, तो ऑब्वियस ही बात है ये हंड्रेड अपॉन थ्री ही हो जाएगा। फिर हमने डिवाइड कर देना है तो हमारा आंसर ये आ जाएगा। तो क्या मतलब है, हंड्रेड को हमने तीन से डिवाइड करना है, सौ को हमने तीन हिस्सों में बांटना है। तो तीन हिस्सों में जब हम बांटेंगे तो ये बन जाएगा थर्टी थ्री वन बाय थ्री या थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री भी आप बोल सकते हो।
वन बाई फोर, हंड्रेड को फोर से डिवाइड कर दो तो ट्वेंटी फाइव होता है, ये लिख दिया हमने। हंड्रेड को फाइव से डिवाइड कर दो तो ट्वेंटी होता है। हंड्रेड को सिक्स से डिवाइड करो तो सिक्सटीन टू बाई थ्री होता है। अब आप बोलोगे कि कैसे निकला ये, बता देता हूं एक बार कैसे निकला। हंड्रेड को आपने क्या करना है, इधर सिक्स से डिवाइड करना है, ठीक है। हंड्रेड को आपने क्या करना है, सिक्स से डिवाइड, ठीक है। आपका आ जाता है सिक्स वन ज़ा सिक्स, फोर, फोर्टी आ गया, और सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, फोर डिनोमिनेटर बच गया। तो ये क्या बन गया, जब हम इसे मिक्स फ्रैक्शन में लिखे, आपको सेवेंथ क्लास में कराया जाता है मेरे हिसाब से, सिक्सटीन ये जो नंबर होता है ये ऊपर फोर आ जाता है जो आपका रिमाइंडर बचता है अपॉन सिक्स, ठीक है। फोर बाई सिक्स को अगर हम कट कर दें तो ये बन जाता है टू बाई थ्री। तो इसका आंसर क्या आ गया, sixteen two by three. One by six का क्या आंसर आता है, सिक्सटीन टू बाई थ्री, इस हिसाब से आया। अब अगर आपको इसे विद इन सेकेंड्स करना है, कैसे करेंगे? देखो मैंने क्या बोला, हंड्रेड को सिक्स से डिवाइड करना है। हंड्रेड सिक्सटीन ज़ा नाइनटी सिक्स होता है, आपको पता है। अगर हंड्रेड सेवनटीन ज़ा कर दूंगा तो वन हंड्रेड टू हो जाएगा। तो हंड्रेड सिक्सटीन ज़ा हुआ तो मैंने सिक्सटीन इधर लिख दिया, ठीक है। रिमाइंडर कितना बचा है, हंड्रेड में से सिक्सटीन नाइनटी सिक्स काट दिए तो रिमाइंडर बचता है फोर, फोर डिवाइडेड बाय सिक्स कर दो जिससे हमने डिवाइड किया है। तो ये मैंने डिवाइड किया तो ये आंसर आ गया। आगे बढ़ते हैं और क्लियर होगा। वन बाय सेवन, हंड्रेड को सेवन से डिवाइड कर दो, हंड्रेड को सेवन से डिवाइड कर दो। देखो टेन जार होता है सेवेंटी, इलेवन जार होता है सेवेंटी सेवन, एटी फोर, ninety one और नाइनटी एट हो जाता है फोर्टीन जार। तो मैंने इधर फोर्टीन लिख दिया। अगर मैं इसके आगे जाऊंगा तो हंड्रेड के ऊपर चल जाएगा, तो इधर मैंने क्या लिख दिया, फोर्टीन। अब रिमाइंडर कितना बचा है, हंड्रेड में से नाइनटी एट कट कर लेते हैं तो टू रिमाइंडर बच गया, डिवाइडेड बाय सेवन, ये आंसर आ गया। One by eight, one by eight को कैसे हमने कन्वर्ट करना है, हंड्रेड को एट से डिवाइड कीजिए जल्दी। हंड्रेड को हमने एट से डिवाइड किया तो हमारा आ जाता है एट टेन जार होता है एटी, एट इलेवन जार एटी एट और एट ट्वेल्व जार हमारा हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। तो ट्वेल्व जार ही आ रहा है इधर, ट्वेल्व जार कर लिया। अगर मैं थर्टीन करूंगा तो हंड्रेड के ऊपर चल जाएगा, हमने हंड्रेड के ऊपर नहीं जाना। तो कितना बच गया रिमाइंडर, फोर, रिमाइंडर बच गया four, four by eight, four by eight को जो हमने डिवाइड करेंगे तो वन बाई टू बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इधर आ गया वन बाई नाइन। आपके अब स्क्रीन पे जो है आप ऊपर देख सकते हो वन बाई नाइन है। वन बाई नाइन कैसे निकालेंगे, हंड्रेड को नाइन से डिवाइड करो, नाइन इलेवन ज़ार होता है नाइन्टी नाइन और वन ऊपर आ गया रिमाइंडर और अपॉन नाइन। वन बाई टेन, हंड्रेड को टेन से डिवाइड किया ten. One by sixteen, sixteen वाला भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, अगर आपको ये याद नहीं रहता तो ज़रूरी नहीं है आपने इसे याद ही करना है। जो मैंने ट्रिक सिखाई कैसे करना है, वन बाई सिक्सटीन समझ लो, मुझे भी नहीं पता, मैं क्या करता हूँ इसे हंड्रेड से सिक्सटीन को डिवाइड करता हूँ तो हमारा बन जाता है ये कुछ सिक्सटीन, ठीक है, सिक्स जार नाइन्टी सिक्स, सिक्स jar ninety six हो जाता है, रिमाइंडर कितना बच गया फोर अपॉन सिक्सटीन, तो फोर वन जार फोर फोर jar six, one by four percentage आपका आंसर आ गया। होप की क्लियर होगा, ठीक है, इस, इस तरह आपने सॉल्व करना है और देख लीजिए सिक्स वन बाई फोर ही है। आगे है वन बाई ट्वेंटी, हंड्रेड को ट्वेंटी से डिवाइड कर दीजिए तो आपका आंसर क्या आ जाएगा फाइव परसेंट। इस हिसाब से हमने इसे कन्वर्जन करना है, चाहे आपको कोई सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आ जाए, अप्रोक्सीमेशन का क्वेश्चन आ जाए, तो आपने उसे इस अप्रोच से सॉल्व करना है। आगे हम सीखेंगे कि क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है। अभी मैं आपको बस परसेंटेज टू फ्रैक्शन या फ्रैक्शन टू परसेंटेज निकालना सिखा रहा हूं। अब देखिए, अगर आपको ये one by two, one by three, one by four, one by five, one by six, one by seven and so on ये आते होंगे तो आप आसानी से, जैसे आपको वन बाई फाइव पता है, ठीक है, मैंने बोला वन बाई फाइव, आपने आपकी जुबान पे होना चाहिए ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। अब मैं बोलता हूं थ्री बाई फाइव कितना होगा, सिंपल ये जो आपका ट्वेंटी परसेंट आया है, ट्वेंटी को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो सिक्सटी परसेंट आंसर होगा। हमें कोई ज्यादा कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। अब जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये मैंने कुछ फ्रैक्शंस लिए हैं, इसकी हमने वैल्यू पता करनी है। तो कैसे करेंगे, देखिए पहला आपको क्या दिया है थ्री बाई एट, ठीक है, थ्री बाई एट दिया है, तो आपको पता है one by eight into three करेंगे तो सेम ही हो जाता है। अगर मैं one by eight into three लिखूं तो ये तो थ्री बाई एट के ही बराबर है। तो मैंने इस हिसाब से पहले मन में कर लो, जितना आप कम पेन यूज करोगे उतना बेटर है। वन बाई एट इंटू थ्री। अब मैंने आपको बोला है वन से लेकर टेन तक आपने याद रखना है, one upon one, one upon two and so on. तो वन अपॉन एट की वैल्यू आपको याद होगी, उसकी वैल्यू है ट्वेल्व वन बाई टू। क्या उसकी वैल्यू है twelve one by two into three, ये वाला इंटू थ्री आ जाएगा इधर, ठीक है। वन बाई एट की वैल्यू है twelve one by two into three, तो इसका आंसर क्या रहेगा, आपने क्या करना है ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो आपका आंसर आ जाता है थर्टी सिक्स, और वन बाई टू को भी थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो आपका बन जाता है थ्री बाई टू।
आपका आंसर कुछ इस तरह बना। लेकिन अब ये जो आपकी मिक्स फ्रैक्शन में थ्री बाई टू बन रहा है, मिक्स फ्रैक्शन में ये जो थ्री बाई टू है इसको भी आपने डिवाइड करना है। थ्री को जब आप टू से डिवाइड करोगे तो इसका आंसर कुछ आ जाता है वन वन बाई टू। इसका आंसर क्या आ जाएगा? Thirty six one one by two. अब ये जो वन है इसे थर्टी सिक्स में प्लस कर दो तो आंसर आता है thirty seven one by two. ये आपका इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं और क्लियर होता रहेगा, ध्यान से देखना। Two by three, two by three का मतलब है one by three into two, one by three into two. One by three हमें पता है थर्टी थ्री वन बाई थ्री के बराबर है, इंटू टू कर देते हैं। थर्टी थ्री को जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा, थर्टी थ्री को जब मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या बनेगा? सिक्सटी सिक्स। और वन बाई थ्री को टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो टू बाई थ्री, ठीक है, सिक्सटी सिक्स टू बाई थ्री ही इसका आंसर रहेगा। ये आपकी प्रॉपर फ्रैक्शन है। अगर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होती है, इम्प्रॉपर मतलब न्यूमिरेटर आपका बड़ा है एज कंपेयर टू डिनोमिनेटर, जैसे इधर थ्री बड़ा था टू से, टू छोटा था, और इधर टू बड़ा है, ऊपर वाला, ऊपर वाला सॉरी छोटा है, तो इसलिए हमें इसे कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है और यही आपका आंसर इसमें रहेगा। अगला पकड़ते हैं three by four. Three by four का मतलब one by four into three. Three by four का क्या मतलब है? One by four into three. One by four हमें पता है ट्वेंटी फाइव परसेंट के बराबर होता है, ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री कर देंगे तो सेवेंटी फाइव परसेंट आंसर है इसका। Next two by six. Two by six क्या है? One by six into two. One by six हमें पता है सिक्सटीन टू बाई थ्री के बराबर है, इंटू टू कर देते हैं हम। सिक्सटीन इंटू टू होता है थर्टी टू और two by three into two होता है four by three. Two by three क्या होता है? Four by three. अब ये बन जाता है थर्टी टू और ये जो फोर बाय थ्री है ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। इम्प्रॉपर को हमने फिर से कन्वर्ट करना है मिक्स फ्रैक्शन में, तो ये फोर को जो हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपका बन जाता है कुछ one, one by three, one, one by three. अब इस वन को हम थर्टी टू में प्लस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा थर्टी थ्री वन बाय थ्री। क्या आंसर आ जाएगा? Thirty three one by three. तो अभी हमने सीखा how to convert fraction into percentage. ये जो हमारे आंसर आए हैं ये PERCENTAGE में आए हैं, ठीक है। अब हम सीखेंगे how to go from percentage टू फ्रैक्शन, ठीक है। ये डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन इनडायरेक्टली बड़े से क्वेश्चंस में हमें ये यूज करना पड़ता है। आपको उन क्वेश्चंस को पहचानना है, ठीक है। आगे जो आने वाली वीडियोस है उसमें हम क्वेश्चंस भी लाएंगे, आपको उधर पता चल जाएगा कि इस ट्रिक की कितनी ज़्यादा खास अहमियत है, कितनी आसान कर देती है वो क्वेश्चन को। तो चलो आगे बढ़ते हैं। PERCENTAGE से अब हम कहाँ पे जाएंगे, फ्रैक्शन में। अब जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, हमने पहला क्वेश्चन लिया है 125%। ये बड़ा इजी है। बच्चे क्या करेंगे, 125 PERCENTAGE का क्या मतलब होता है, अपॉन 100। जब भी PERCENTAGE का आपको साइन दिख जाए, आपने आप क्या करते हो, अपॉन 100 कर देते हो, तो हाँ सही है। तो 125 को आप क्या करते हो, 100 से डिवाइड करते हो, फिर आप इसे कैंसिल आउट करते हो, 25 के टेबल में 5 ज़ार, 25 के टेबल में 4 ज़ार। ये आसान था ले तो निकल गया, लेकिन जो आगे आने वाले हैं वो थोड़े से टफ है, वो आपके आसानी से नहीं निकलेंगे। तो चलो क्या ट्रिक है बताता हूं मैं। जैसे 125 PERCENTAGE है, आपने इसमें क्या करना है, स्प्लिटिंग करना सीखना है। स्प्लिट अप कीजिए। 125 को हम क्या करते हैं, अगर मैं ऐसे लिख दूं 100 प्लस 25, कोई गलती है इसमें? नहीं, 100 प्लस 25 तो 125 ही होता है। अब मैंने बोला PERCENTAGE का मतलब है 100, तो ये 100 है, ठीक है। जो भी 100 होगा वो 1 के बराबर, उसे हमने 1 यूनिट के बराबर लेना होता है, तो इसे मैं ले लेता हूं 1 यूनिट के बराबर, प्लस प्लस 25। 25% किसके बराबर होता है ये आपको पता है। 25 को ये आप 100 से डिवाइड कर लो, वो होता है 1/4 के बराबर। 1 प्लस 1/4 करना है, इसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो इंटू फोर कर देंगे, ऊपर वाले को भी इंटू फोर कर देंगे, तो 4 plus 1 divided by 4 is equal to five by four, बन गया फाइव बाई फोर। अब अगला देखिए, ये तो वैसे सिंपल था। अब सेकंड देखिए, अब इसको कैसे करेंगे, 112 1:2, ठीक है, 112 1 अपॉन 2। तो ये कैसे निकालेंगे, इसको भी आप क्या करोगे, स्प्लिट अप करोगे, 100 प्लस 12 1 बाई 2। 100 हमने बोला 1 यूनिट के बराबर होता है, और 12 1 बाई 2 हमने बताया है कि आपको 1 से लेकर 10 तक याद करने हैं, तो 12 1 बाई 2 आपके होता है 1 बाई 8 के बराबर। इसके डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है तो इंटू एट इंटू एट, तो 8 plus 1 9, 9 by 8 is your answer. अब आगे क्या बोल रहा है, one hundred thirty, one thirty three one by three, तो one thirty three one by three है, तो इसे मैं क्या लिखूंगा, 100 प्लस 33 1 बाई 3। जो ये 100 है, जो ये 100 है, इसको हमने क्या लेना है, 1 यूनिट के बराबर, प्लस 33 1 बाई 3 होता है 1 बाई 3 के बराबर।
तो ये आपका थ्री बन जाएगा, थ्री प्लस वन, ठीक है, three plus one four, four by three is your answer. Next question, three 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 one by three percent, ठीक है, तो इसे मैं क्या लिखूंगा, देखिए थ्री थ्री थ्री, इसे हमने ना हंड्रेड की टर्म्स में लिखना होता है। थ्री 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 आपका बन जाएगा three hundred plus thirty three one by three, इसमें कोई गलती नहीं। ये जो थ्री हंड्रेड है इसको आपने कन्वर्ट करना है, देखिए हंड्रेड किसके बराबर होता है, वन के बराबर, टू हंड्रेड बराबर होगा टू के बराबर, थ्री हंड्रेड होगा थ्री के बराबर, फोर हंड्रेड होगा फोर, फोर, फाइव हंड्रेड किसके बराबर होगा फाइव हंड्रेड। अगर नहीं अभी भी समझ नहीं आया तो इसको डिवाइड बाय हंड्रेड कर लो और कुछ नहीं। और आपका थर्टी थ्री वन बाई थ्री किसके बराबर है, थर्टी थ्री वन बाई थ्री हमारा बराबर होता है वन बाई थ्री के, तो ये आपका बन जाएगा into three into three nine plus one divided by three is equal to ten divided by three. तो ये आपका आंसर आ जाता है फ्रैक्शन में। ये आपको अप्रोक्सीमेशन वाले क्वेश्चंस में बड़ी मदद करेगा, आपको सिंप्लीफिकेशन वाले क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इस तरह का इनडायरेक्टली आप कह सकते हो कि अगर आपके क्वांट के 35 क्वेश्चंस है उसमें से आपको PERCENTAGE में अगर प्रॉपर होल्ड होगा तब भी उसके 20 जो क्वेश्चंस है आप उसे अटेम्प्ट कर सकते हो, क्योंकि क्वांट का मैक्सिमम टू मैक्सिमम PERCENTAGE से ही रिलेट करता है। ठीक है, डीआई में क्वेश्चंस आएंगे PERCENTAGE के आएंगे। ठीक है, तो अब ये है आपके लिए होमवर्क जो आपको ये रेड पोर्शन में दिख रहा है। तो ये आपने जो PERCENTAGE में दिया है इसको आपने कन्वर्ट करके लिखना है कमेंट सेक्शन में फॉर फ्रैक्शन। फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके आपने इसका आंसर लिखना है, क्या आता है तीनों के, क्या लिखा है 416 टू बाई थ्री, सेकेंड है 312 वन बाई टू, थर्ड है 114 टू बाई सेवन। इन तीनों को आपने कन्वर्ट कर कर फ्रैक्शन में लिखना है, आपका क्या आंसर आता है। उस चीज़ के लिए आपको सबसे पहले वन से लेकर जो मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में फ्रैक्शन टू PERCENTAGE वो कन्वर्ट करना आना चाहिए कि वन बाई टू किसके बराबर है फिफ्टी परसेंट के, वन बाई थ्री किसके बराबर है थर्टी थ्री वन बाई थ्री के, वन बाई फोर ट्वेंटी फाइव। ये आपके टिप्स पे होंगे तो बहुत अच्छा है, मैं यही कहूँगा। मैं सिर्फ और सिर्फ कह रहा हूँ वन अपॉन टेन तक ही आप याद कीजिए, ज़्यादा आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस सीधे तक आपको आते होंगे तो आपको आगे मदद करेंगे।
पढ़ते सभी है, लेकिन प्रॉपर ट्रिक और प्रिपरेशन आपको तभी होती है अगर आपको उस उसको आप प्रॉपर एनालाइज करके आप एग्जाम को समझें कि एग्जाम किस तरह का है। आपके पास इसमें टाइम इशू है तो इसमें आपको प्रॉपर ट्रिक ज़रूर पता होनी चाहिए। इसलिए मैं कह रहा हूँ वन से लेकर टेन तक, वन अपॉइंट टेन तक आप याद कर लीजिए, बाकी सब आसान हो जाएगा। तो ये है आपके लिए जो होमवर्क, ये आपने इसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिखना है। तो गाइस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you, have a good day. और हम नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करेंगे आपके लिए क्वेश्चंस लेके आए, किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। तो जिन्होंने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपकी कोई भी अपडेट आती है, आपके कोई भी Banking exam की अपडेट आती है। तो आज के लिए इतना ही गाइस, thank you.